नमस्कार दोस्तों, मैं ANISH VERMA आपके अपने YouTube channel पर स्वागत करता हूं। दोस्तों, आज के इस वीडियो में मैं आपको श्री काशी विश्वनाथ कॉरिडोर के बारे में जानकारी देने वाला हूं कि इसका उद्घाटन कब होने वाला है और इस प्रोजेक्ट की वर्तमान परिस्थिति क्या है। आदि विश्वेश्वर की नगरी काशी में नवसृजित काशी विश्वनाथ धाम एक बार फिर नए कलेवर में देश दुनिया को वसुधैव कुटुंबकम का संदेश देगा। उत्सव धर्मी काशी बाबा के नए धाम के नव उत्सव में डूबी नजर आएगी। धर्म, आध्यात्म, कला और संस्कृति के रंगों का उल्लास पग पग पर बिखरेगा। इस बार कुंभ से पहले ही काशी विश्वनाथ धाम में देश भर के संत, महात्मा और सर्व समाज के कुंभ का आयोजन धाम के लोकार्पण समारोह की भव्यता को चार चांद लगाएगा। पीएम मोदी के ड्रीम प्रोजेक्ट श्री काशी विश्वनाथ धाम के लोकार्पण समारोह के लिए केंद्र और प्रदेश सरकार ने डेढ़ माह तक चलने वाले आयोजनों की रूपरेखा तैयार कर ली है और अभी सभी विभाग तैयारियों में जुट गए हैं। श्री काशी विश्वनाथ धाम पूरब, पश्चिम और उत्तर दक्षिण के मिलन का साक्षी बनेगा। देश के चारों शंकराचार्य, पीठाधीश्वर, अखाड़े, श्री महंत, महामंडलेश्वर, महंत और साधु सन्यासी के साथ ही आम जनता भी भव्यतम आयोजन में शामिल होगी। सौ सालों के बाद नए कलेवर में ढले बाबा दरबार की गुलाबी आभा को दुनिया भर के सनातन धर्मी भी देखेंगे। इसके लिए पर्यटन और संस्कृति विभाग को जिम्मेदारियां सौंप दी गई है। बाबा के धाम में आने वाले श्रद्धालुओं पर फूलों की बरसात होगी और वह रेड कारपेट से होते हुए बाबा दरबार तक जाएंगे। श्री काशी विश्वनाथ धाम के मंदिर चौक को सांस्कृतिक आयोजनों का प्रमुख केंद्र बनाया जाएगा। डेढ़ महीने तक चलने वाले आयोजनों में देश के नामचीन कलाकारों के अलावा स्थानीय कलाकार भी बाबा के चरणों में स्वरांजलि अर्पित करेंगे। काशी विश्वनाथ धाम में नवनिर्मित मंदिर चौक में प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी की मौजूदगी में जनसभा का आयोजन की भी योजना है। इसमें पीएम के साथ कई प्रमुख धर्माचार्य भी मंच साझा कर सकते हैं। यहां से प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी काशी विश्वनाथ धाम के भव्य स्वरूप में सरकार के प्रयासों और भविष्य की कार्य योजना की जानकारी दे सकते हैं। श्री काशी विश्वनाथ धाम के प्रांगण में बाबा विश्वनाथ का रुद्राभिषेक अनवरत चलेगा। डेढ़ माह के आयोजनों के दौरान बाबा का नियमित रुद्राभिषेक और पाठ काशी के बटुक व वेद पाठियों द्वारा किया जाएगा।
लोकार्पण के दौरान शहर में कमिश्नरेट पुलिसकर्मी बारकोड वाले आईडी कार्ड से लैस होंगे। आईडी कार्ड पर दर्ज बारकोड से उक्त अधिकारियों और पुलिसकर्मियों की पहचान तुरंत हो सकेगी। पुलिस आयुक्त ए सतीश गणेश ने बताया कि निरीक्षण के दौरान यह देखा गया है कि दर्शनार्थी कहां से और कैसे आएंगे और कैसे निकलेंगे। एक तरह से भीड़ प्रबंधन की समीक्षा की गई। यात्री सुविधा केंद्र, लॉकर और दर्शनार्थियों के जूते चप्पल आदि कहां उतरेंगे, यह सब दिखवाया गया है। गलियों से आने वाले और जाने वाले दर्शनार्थियों के किसी तरह की कोई परेशानी न हो, इस पर भी मंथन किया गया है। उत्सव धर्मिता वाली काशी में बाबा विश्वनाथ धाम के लोकार्पण अवसर को पूरी दुनिया को दिखाने की तैयारी है। काशीपुराधिपति के भव्य दरबार के लोकार्पण पर दुनिया भर से बसे बाबा के भक्तों के लिए काशी की राह सुलभ की जाएगी। केंद्र और यूपी सरकार चलो काशी के नारे के साथ काशी विश्वनाथ धाम के महा आयोजन का आगाज करेगी। इसके लिए सरकार की ओर से 10 से 13 दिसंबर की तिथि प्रस्तावित की गई है। पीएमओ की सहमति के बाद तिथि का फैसला हो जाएगा। देश के सभी देवालयों पर इस आयोजन का सजीव प्रसारण भी किया जाएगा और सभी ज्योतिर्लिंगों के धर्माचार्यों की मौजूदगी में प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी बाबा विश्वनाथ का विशेष अभिषेक करेंगे। वहीं काशी विश्वनाथ धाम के लोकार्पण समारोह को भव्य रूप देने के लिए सोमवार को लखनऊ में हुई बैठक के बाद अब स्थानीय स्तर पर तैयारियों को अंतिम रूप दिया जाने लगा है। लोकार्पण के साथ ही एक माह से ज़्यादा समय तक की कार्यक्रम श्रृंखला पर भी मंथन शुरू किया गया है। अलग अलग क्षेत्र के विशेषज्ञों के सम्मेलन के आयोजन के जरिए उन्हें काशी आमंत्रित कर काशी विश्वनाथ धाम और बदले बनारस पर सरकार के प्रयास की झलक दिखाई जाएगी। केंद्र और राज्य सरकार 15 दिसंबर से रेल, बस सहित अन्य यातायात साधनों से बनारस की कनेक्टिविटी को और मजबूत करेगी, जिससे कि अधिक से अधिक लोगों को काशी आने में कोई असुविधा न हो। बता दें कि पचास हजार वर्ग मीटर में तैयार हुए काशी विश्वनाथ धाम का करीब नब्बे फीसदी काम पूरा कर लिया गया है। सिर्फ घाट का काम बचा हुआ है, जिसे भी काफ़ी तेज़ी से कराया जा रहा है। लोकार्पण के बाद कार्यक्रमों की श्रृंखला में भारतीय संस्कृति और परंपरा से जुड़े देशों के राजदूतों का सम्मेलन भी प्रस्तावित किया गया है। देश के सभी धर्माचार्यों का सम्मेलन, काशी विश्वनाथ मंदिर के गौरवशाली इतिहास पर विद्वानों का सम्मेलन, इतिहासकारों का सम्मेलन, देश के सभी टूर ऑपरेटर का सम्मेलन, देश के सभी प्रमुख कॉरपोरेट उद्योगपतियों का सम्मेलन, देश के वास्तुविदों का सम्मेलन सहित अन्य कार्यक्रम आयोजित किए जाएंगे।
काशी विश्वनाथ मंदिर के गर्भगृह को 29 नवंबर से 1 दिसंबर तक बंद करने की तैयारी है। इसमें 29 नवंबर से 24 घंटे के लिए 30 नवंबर और 1 दिसंबर को आंशिक बंद किया जाएगा। बताया जा रहा है कि पत्थर की घिसाई सहित कई काम भक्तों की आवाजाही से प्रभावित है। ऐसे में मंदिर में भक्तों के प्रवेश को रोककर इसे पूरा किया जाएगा। इस दौरान मंदिर के शिखर की सफाई और गर्भगृह के पास मरम्मत का काम भी किया जाएगा। मुख्य कार्यपालक अधिकारी सुनील वर्मा ने बताया कि दिनांक 29 नवंबर 2021 को सोमवार को प्रातः छः बजे से शाम छः बजे तक मंदिर के कपाट आम दर्शनार्थियों के लिए बंद रहेंगे। इसके बाद दिनांक 30 नवंबर 2021 मंगलवार को प्रातः छः बजे से शाम आठ बजे तक मंदिर बंद रहेगा। वहीं बुधवार 1 दिसंबर 2021 को मंदिर के कपाट आम दर्शनार्थियों के लिए पूरी तरह से बंद रहेंगे। दिनांक 2 दिसंबर 2021 को सुबह 6 बजे से पहले की तरह मंदिर में आम श्रद्धालुओं का प्रवेश हो सकेगा। जिलाधिकारी कौशल राज शर्मा ने बताया कि देश भर से आम व खास सभी वर्गों को काशी विश्वनाथ धाम से जोड़ा जाएगा ताकि धाम का व्यापक प्रचार प्रसार हो। उन्होंने बताया कि दिसंबर के पहले सप्ताह से ही स्कूलों में रंगोली, भाषण, पेंटिंग प्रतियोगिताएं आयोजित किया जाएगा। इसके अलावा विभागवार मेले भी लगाए जाएंगे। सूत्रों की माने तो इस बृहद आयोजन के दौरान प्रधानमंत्री अपने दो दिवसीय VARANASI दौरे पर 13 दिसंबर को VARANASI पहुंचेंगे और 14 दिसंबर को वापस दिल्ली चले जाएंगे। प्रधानमंत्री सबसे पहले विश्वनाथ धाम जाएंगे। प्रधानमंत्री देव दीपावली 2020 के आयोजन की तरह इस बार भी गंगा के रास्ते बाबा विश्वनाथ के प्रांगण पहुंचेंगे। डुमरी में बन रहे हेलीपैड पर उनका हेलीकॉप्टर लैंड करेगा और वह क्रूज के द्वारा ललिता घाट पहुंचेंगे। यहां से पैदल श्री काशी विश्वनाथ धाम में बनाए जा रहे पूजा स्थल पर पहुंचेंगे। यहां दो घंटे तक लोकार्पण कार्यक्रम के बाद वे देश विदेश से विभिन्न मठों, मंदिरों के धर्माचार्यों और पुजारियों से मुलाकात करेंगे। इस दौरान संकल्प सिद्धि यात्रा की चर्चा भी करेंगे। इस दौरान संत समाज को भी अपने विचार रखने का मौका दिया जाएगा। दोस्तों, सामने देख सकते हैं यहाँ पर श्री काशी विश्वनाथ कॉरिडोर के जो घाट का काम है वो काफ़ी तेज़ी से इस समय चल रहा है। अभी हम एग्जैक्ट लोकेशन पर आ गए हैं और ये आज की वीडियो है। आप देख सकते हैं यहाँ पर घाटों का काम कितना पहुँचा हुआ है। मशीनों के गड़गड़ाहट सुन के आप देख सकते हैं कि काम की रफ्तार काफ़ी तेज़ है। और सामने जो आप देख रहे हैं यह महाशमशान यानी मणिकर्णिका घाट है, जहाँ पर हमेशा चिताएं जलती रहती है।
अब मैं थोड़ी ऊंचाई से आपको दिखाने का प्रयास कर रहा हूं कि कॉरिडोर का काम कितना पहुंचा हुआ है। सामने जो आप देख रहे हैं वो गंगा व्यू गैलरी है, जहां से भक्तगण मां गंगा को निहार सकेंगे और यही से रास्ते से होते हुए लोग बाबा विश्वनाथ के दर्शन करेंगे, क्योंकि मान्यता के अनुसार गंगा नदी के आचमन के बाद ही लोग बाबा के दर्शन करते हैं। और अगर आपको दोस्तों यह वीडियो पसंद आया हो तो वीडियो को लाइक ज़रूर करिएगा और चैनल पर नए हो तो चैनल SUBSCRIBE करना मत भूलिएगा, क्योंकि मैं इसी तरह VARANASI में हो रहे डेवलपमेंट की वीडियो लाता रहता हूं। तब तक के लिए नमस्कार, Jai hind, हर हर महादेव। और सामने जो गेट देख रहे हैं यह गेट नंबर एक है, जिसे सिंह द्वार भी कहा जाता है। नमस्कार, Jai hind, हर हर महादेव।